हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों, आज की इस वीडियो में CBSE handbook की जो एक्सरसाइज 3.6 है उसको कंप्लीट आज हम करने वाले हैं। अब इस एक्सरसाइज के अंदर आपको कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स दी हुई है जिसमें डिमांड फंक्शन आपको दे रखा है, आपको कंज्यूमर सरप्लस या प्रोड्यूसर सरप्लस निकालना है। तो बस आपको इसकी लैंग्वेज को समझना है, बाकी इसके क्वेश्चंस बहुत आसान होते हैं, इसमें कोई भी मुश्किल बिल्कुल भी नहीं आने वाली है। और आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि अगर आप चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करके रखें, ताकि जितने भी वीडियोस हैं अप्लाइड मैथमेटिक्स के या और भी जो यूज़फुल वीडियोस हैं वो आप लोगों को तुरंत, आप लोगों तक तुरंत पहुंच सके। और अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है और बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो भाई बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करके रखो, ताकि आगे आने वाले वीडियो सारे आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके। तो हम स्टार्ट करते हैं अपनी आज की एक्सरसाइज। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, उसमें कहता है demand function is P equals to thirty five minus two x minus x square. Demand function आपको दे रखा है इस फर्स्ट क्वेश्चन में। तो यहाँ कहता है P equals to thirty five minus thirty five minus two x minus x square and the demand function x naught is three. ठीक है, डिमांड फंक्शन अब एक्स नॉट जो है यानी एक्स की जो वैल्यू है वो आपको दे रखी है 3। तो ये पूछता है यहाँ पर कि फाइंड द कंज्यूमर सरप्लस। अब जो कंज्यूमर सरप्लस है उसका फार्मूला क्या होता है? अगर हम कंज्यूमर सरप्लस निकालते हैं तो इसका फार्मूला होता है zero to x naught demand function. ठीक है, इसका इंटीग्रेट करना है with respect to x minus minus x naught P naught. अब देखिए एक्स नॉट की वैल्यू तो आपके पास है, पी नॉट की वैल्यू और चाहिए, मतलब जब एक्स थ्री होगा तो पी कितना होगा। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एक्स की जगह वैल्यू पुट करके पी की वैल्यू निकाल लेते हैं, क्योंकि वो आपको यहाँ पर पुट करनी पड़ेगी। तो पी नॉट की वैल्यू आ गई आपके पास, यहाँ पर हम पुट कर दें thirty five minus two into में थ्री माइनस थ्री का स्क्वायर, तो thirty five minus six minus nine, thirty five minus fifteen, तो ये बन गया आपके पास ट्वेंटी। यानी जब x की वैल्यू थ्री है तो p की वैल्यू ट्वेंटी है। अब अब यहाँ पर कंज्यूमर सरप्लस जब आप निकालेंगे तो इंटीग्रेट करेंगे zero to three, demand function ये आपके पास है thirty five minus two x minus x square d x minus three into में ट्वेंटी। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसका इंटीग्रेशन करते हैं thirty five x two x square by two x cube by three, limit apply करेंगे zero to three minus sixty. यहाँ पर देखिए इसको आप सॉल्व करेंगे, थ्री को यहाँ पुट करोगे थर्टी फाइव इंटू में थ्री, तो ये हो जाएगा वन जीरो फाइव माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन, इधर करोगे आप ट्वेंटी सेवन बाई थ्री, माइनस, अब अगर जीरो पुट करोगे, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो जीरो ही आएगा ही, तो यहाँ पर आ गया minus sixty, minus nine minus nine minus eighteen, तो one zero five minus eighteen minus sixty, that means आ गया one zero five minus seventy eight, fifteen minus eight seven, nine minus seven two. तो यहाँ पर जो कंज्यूमर सरप्लस है ये आपके पास बन गया ट्वेंटी सेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उसमें भी डिमांड फंक्शन आपको दे रखा है कमोडिटी का P and the find the consumer surplus for P naught equals to two. अब उस क्वेश्चन में क्या कर रहा है, आपको एक्स नॉट की जगह पी नॉट दे दिया है। तो सिंपल आपको यही करना है कि जहाँ पी है जो डिमांड फंक्शन जो भी आपको यहाँ दिया हुआ है, डिमांड फंक्शन जैसे यहाँ दिया हुआ है P equals to, second question की मैं बात कर रहा हूँ, पी आपको दिया हुआ है twenty five minus x square और जो पी नॉट है उसकी वैल्यू आपको दे रखी है नाइन, तो यहाँ पर आप नाइन पुट करेंगे तो यहाँ से आपके पास एक्स नॉट की वैल्यू आ जाएगी, ये आ गया सिक्सटीन, तो एक्स नॉट हो गया आपके पास फोर, यानी जब पी की वैल्यू नाइन है तो एक्स की वैल्यू फोर है। सेम चीज़ आपके कंज्यूमर सरप्लस निकालना है, ऐसे ही कंज्यूमर सरप्लस निकालना है zero to x naught, demand function आ गया आपके पास twenty five minus x square और माइनस करना है आपको, इसको इंटीग्रेट करना है, माइनस करना है पी नॉट एक्स नॉट, तो एक्स नॉट की वैल्यू फोर है और पी नॉट की वैल्यू नाइन है, तो यहाँ पर फिर वही इंटीग्रेट कर दो आप, twenty five x minus x cube upon में थ्री, लिमिट आ गई zero to four minus thirty six, four यहाँ पर आप पुट करोगे, ट्वेंटी फाइव इंटू में फोर हंड्रेड माइनस सिक्सटी फोर अपॉन में थ्री, वो जीरो पुट करेंगे तो जीरो हो जाएगा, छोड़ दो उसे, ये आ गया माइनस थर्टी सिक्स, हंड्रेड में से थर्टी फोर माइनस करेंगे तो बचेगा आपके पास सिक्सटी फोर, ये भी हो गया सिक्सटी फोर अपॉन में थ्री, एलसीएम आ गया थ्री, ट्वेल्व माइनस फोर एट और नाइन एट माइनस सिक्स टू, यानी वन ट्वेंटी एट अपॉन में थ्री, ये आ जाएगा आपके पास सेकेंड क्वेश्चन का कंज्यूमर सरप्लस वन ट्वेंटी एट अपॉन में थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया है, the demand function for a commodity is this, find the consumer surplus for, find the consumer surplus for P equals to two and P equals to six. तो सेम क्वेश्चन की तरह ही करना है, वो आप बड़े आराम से कर सकते हो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। फोर्थ क्वेश्चन में भी आपसे वही कंज्यूमर सरप्लस पूछा हुआ है, पी की वैल्यू दे रखी है। हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे चलते हैं। यहाँ कहता है आप सप्लाई फंक्शन आपको दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, सप्लाई फंक्शन आपको दिया हुआ है और आपको वहाँ से प्रोड्यूसर सरप्लस निकालना है। तो फिफ्थ क्वेश्चन है, आपके पास सप्लाई फंक्शन है थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में टेन, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में ten and x naught equals to four. X naught अगर फोर है तो यहाँ पर पुट करके पहले पी नॉट निकाल लो, थ्री इंटू में फोर का स्क्वायर प्लस में टेन, सिक्सटीन इंटू में three forty eight, forty eight plus में टेन, तो पी नॉट आ गया आपके पास फिफ्टी एट। अब आपको यहाँ पर प्रोड्यूसर सरप्लस पूछा है आपसे, तो प्रोड्यूसर सरप्लस में क्या होता है फार्मूले में, एक्स नॉट पी नॉट आपको पहले लिखना है, माइनस करना है, माइनस करना है आपको supply function zero to x naught, supply function with respect to x. तो एक्स नॉट पी नॉट की वैल्यू, एक्स नॉट आपके पास आ गया फोर और पी नॉट हो गया आपके पास fifty eight minus zero to four, supply function है ये थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में टेन, तो फोर एट ज़ा थर्टी टू, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और three two twenty three minus three x cube upon में थ्री प्लस में टेन एक्स, लिमिट आ गई ज़ीरो टू फोर। तो यह आया आपके पास टू थर्टी टू माइनस, यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, फोर को यहाँ पुट करोगे सिक्सटी फोर प्लस में टेन फोर ज़ा फोर्टी, ज़ीरो पुट करोगे तो ज़ीरो ही आना है। इन दोनों को आप ऐड करोगे two thirty two minus one zero four, twelve minus four eight, यहाँ पर आ गया टू एंड वन। तो आपके पास क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का प्रोड्यूसर सरप्लस आ गया one twenty eight. Next question number six है, उसमें भी सप्लाई फंक्शन आपको दिया हुआ है, find the producer surplus when the price is eighteen. अब आपको प्राइस एटीन दे रखा है क्वेश्चन नंबर सिक्स में। सप्लाई फंक्शन देखते हैं, सप्लाई फंक्शन आपको दिया हुआ है यहाँ पर फोर माइनस फाइव एक्स प्लस में x square, four minus five x plus में एक्स स्क्वायर, और प्राइस आपको दिया हुआ है इसमें, प्राइस दिया हुआ है एटीन। तो यहाँ से हम पहले एक्स फाइंड कर लेते हैं, तो पी की जगह आप एटीन पुट करो, फाइव एक्स प्लस में एक्स स्क्वायर, तो इसको भी आप इधर लाओ तो बन जाएगा आपके पास x square minus five x, इसको इधर लाओ क्या जाएगा माइनस फोर्टीन। तो ये बन गया आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन में इसके फैक्टर आप करेंगे तो एक फैक्टर आपके पास बनेगा x माइनस सेवन, दूसरा बनेगा x प्लस टू। तो x की वैल्यू सेवन आएगी और x की वैल्यू माइनस टू आएगी। जो माइनस टू है उसको आप कर दो कैंसिल, क्योंकि कमोडिटी जो होती है यानी सप्लाई जो होती है वो नेगेटिव तो हो नहीं सकती, इसलिए x की वैल्यू आपको पॉजिटिव लेनी है सेवन, यानी एक्स नॉट आपका आ गया सेवन, ठीक है, एक्स नॉट सेवन है और पी नॉट आपके पास एटीन है। आप फिर प्रोड्यूसर सरप्लस निकालेंगे तो ये आ गया x naught P naught minus zero to seven, आपके पास सप्लाई फंक्शन ये है d x. Seventy, eighteen को सेवन से मल्टीप्लाई करोगे तो आ जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स माइनस, इसको इंटीग्रेट करते हैं four x five x square by two plus में x cube by three, limit आ गई ज़ीरो टू सेवन। एक्स की जगह पुट करो आप सेवन, यानी four into seven minus five upon में टू, सेवन का स्क्वायर बन जाएगा फोर्टी नाइन और सेवन का क्यूब बना three four three divided by three. तो इस सबको आपको सिंप्लीफाई करना है। देखिए एलसीएम आएगा आपके पास, एलसीएम आ जाएगा आपके पास सिक्स, तो four into seven twenty eight हो गया। ट्वेंटी एट को सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन माइनस, यहाँ पर इससे डिवाइड करोगे थ्री आ जाएगा, थ्री से इसको मल्टीप्लाई करना है तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन नाइन ज़ा one thirty five and fifteen four ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी फिर सेवेंटी, सेवेंटी थ्री, इधर से आ जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो ये बन गया आपके पास वन ट्वेंटी सिक्स माइनस, इन दोनों को ऐड करो, eight plus six fourteen, eight six plus six fourteen और वन फिफ्टीन, सिक्स और one seven eight minus seven three five divided by six, fourteen minus five nine, four minus three one one. अब यहाँ पर इसका फिर एक बार एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम लेंगे तो हमारे पास सिक्स आ जाएगा, सिक्स इज़ थर्टी सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, सिक्स वन ज़ा सिक्स और one seven minus one one nine, sixteen minus nine seven, four, four minus one three, seven minus one six divided by six. अब ये कम्प्लीटली डिवाइड तो होगा नहीं, तो आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं या फिर आप इसको मिक्स फ्रैक्शन में कर दो, ठीक है, या फिर ऐसे ही छोड़ दो। तो ये हो गया हमारा question number six. Question number seven और देखते हैं इसका सेवन में आपको क्या दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में ये कहता है कि the demand the supply curve for the computer is D equals to hundred minus six P. Demand आपको दे रखी है हंड्रेड माइनस सिक्स पी और सप्लाई आपको दे रखी है ट्वेंटी एट प्लस में थ्री पी, और यहाँ पर जो पी है वो रिप्रेजेंट कर रहा है प्राइस ऑफ कंप्यूटर को। तो आपको बताना है what is the quantity of computer bought and sold at the equilibrium. Equilibrium price पर क्या होता है कि जो आपका डिमांड फंक्शन होता है और सप्लाई फंक्शन होता है दोनों आपस में इक्वल हो जाते हैं, ठीक है, एक ही पॉइंट पर आ जाते हैं दोनों। तो डिमांड सप्लाई जब दोनों बराबर है तो उसको बोलते हैं हम इक्विलिब्रियम। तो यहाँ पर आपके पास डिमांड है हंड्रेड माइनस एट इक्विलिब्रियम Demand equals to supply. तो डिमांड आपके पास है hundred minus six P, supply है ट्वेंटी एट प्लस में थ्री पी। इसको आप पी को इधर लेकर आओ, minus six P minus three P, hundred को उधर ले जाओ तो यह आ जाएगा माइनस नाइन पी, इधर से आ जाएगा माइनस सेवेंटी टू, पी की वैल्यू आ गई एट। अब पी की वैल्यू एट है, उसको आप यहाँ डिमांड में पुट करो, सप्लाई में पुट करो, दोनों से आपका आंसर सेम आना चाहिए क्योंकि इक्विलिब्रियम है। तो डी अगर आप निकालोगे, देखो hundred minus six into eight, forty eight हो गया, तो यहाँ से भी फिफ्टी टू आएगा, यहाँ से भी फिफ्टी टू ही आना चाहिए, चेक कर लो। ट्वेंटी एट प्लस में थ्री इंटू में एट, ट्वेंटी एट प्लस में ट्वेंटी फोर, यहाँ से भी आ गया फिफ्टी टू, यानी फिफ्टी टू कंप्यूटर ही सोल्ड किए गए और फिफ्टी टू कंप्यूटर ही खरीदे गए। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही जो एक्सरसाइज 3.6 है CBSE handbook से, बहुत ज़्यादा मुश्किल एक्सरसाइज नहीं थी, ठीक है, तो बड़े आराम से आप इसके क्वेश्चंस कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही करते हैं, जल्दी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks to all of you.